नया साल आया ही था कि एक हफ़ता निकल भी गया और उपर से 15-16 गंटे पढ़ने के जो टागिस रखेते हम लोग नहीं वो भी संप्लीट नहीं हो पा रहे हैं और पोचिंग में वहां पे हमारे फिंद्स जाके फुल सिलिबस मॉक पे रहें उसका दुख अलग मैम हिट तो अभी हो रहा है दुख तो अभी लग रहा है सीरियसनेस तो अभी आ रही है तो बताओ यार क्या करें माम की ये 4 महिने में नीट क्लियर हो जाए नीट विंटिटिटिफोर क्लियर कर पाएं बच्चो आप जैसा हाल मैक्सिमम बच्चों का है अभी, टॉपर्स को छोड़के मैक्सिमम बच्चे अभी सीरियोस होना शुरू हुए है, तो आप लोगों के रिए पहले तो मैं बताड़ू क्या नहीं करना है, सिल्बस कंप्लीट नहीं हुआ है, तो सबसे पहले सिल्बस को जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करो, और मोडियूल्स के पीछे भागना छोड़ू, स्टिक टो एंसी आटी, मोडियूल्स के पीछे भागोगे, सिल्बस कंप्लीट नहीं होगा, दूसरा, फूल्स सिल्बस मोडियूल्स देने, अभी मच जाओ, भी मोटिवेशन मिलेगा, और अटेंशन अलग से होगा, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है सिल्बस, तो मोडियूल्स आप दोगे, टाइम आएगा आपका भी, बट अभी नहीं, तो क्या करें माम, सबसे पहले तो रियलिस्टिक टाइम टेबल बनाओ, कोई टॉपर का वीडियो देखके नहीं, अपना हाल खुद समझ के टाइम टेबल बनाओ, हर दिन एक चैप्टर बायो का, एक चैप्टर फिजिक्स का, एक चैप्टर केमिस्ट्री का कम्प्लीट करने का खोशिश करो, साथ में MCQs, अगर आप एक स्लो लेर्नर हो, बहुत फास्ट कम्प्लीट नहीं कर पाते हो, तो एक चैप्टर बायो का, एक चैप्टर फिजिक्स का एक दिन, अगले दिन एक चैप्टर बायो का, एक चैप्टर केमिस्ट्री का दूसरे दिन करो, पर बहुत सारे MCQs उसके साथ करो, और सोने से पहले एक बार उसको रिवाइस करके सोना, दोनों चैप्टर को, दोनों सब्जिक्स की, और उसके साथ आपको पता होना चाहिए, कि minimum 630 मार्क्स तो चाहिए, भाई, select होने के लिए, नीट, clear करने के लिए, तो उस हिसाब से physics और chemistry के कुछ chapters चुनके, आप छोड़ सकते हो, सुनने में बुरा लग रहा होगा अभी, पर लास्ट में जाके वो chapters चोड़ने से अच्छा है, कि अभी मन बना लो कि ये chapters में छोड़ूँगा, बट biology, उसका कुछ नहीं छोड़ना है, 360 marks is of biology, और 360 marks मुठी में करना ही है, अगर आपका सपना neat है, तो definitely I'm pretty sure कि आपका bio तो strong होगा ही, तो जो strong हैं उसके और strong बनाना है, realistic time table रखना है, ताकि वो जो छोटे time table आप बनाओगे, जिसको complete करोगे आप और आपको सोने जाओगे न, इतनी chain की नींद आएगी, कि आज मैंने अपना goal complete करके सोया, और वो chain की नींद का ऐसा addiction लगेगा आपको, कि भई एक दो हकते बाद you will crave to have that chain की नींद, तो every day you will push yourself कि भई आज मैं complete करके ही सोंगा, तो आपको बाहर की motivation की तो कोई ज़रत पड़ेगी नहीं, और बाकी NEET 1 team तो यहाँ पे है, आपकी साथ till your NEET exam, every single day one shot दाल रहे हैं, हुम लोग PYQs प्राक्टिस कर रहे हैं, शौट में revision करवा रहे हैं, और बाकी hard work is the key, तो आप लोग hard work करते जाओ, we are with you, कमेंट में लिखके जाना कि इस बाद NEET 2024 क्लियर करके रहेंगे, NEET 2024 is mine.